Welcome to Dream KBC GK. दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका Dream KBC GK चैनल में। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर समाज सुधारक, धार्मिक व सामाजिक सुधारणा आंदोलन से संबंधित इतिहास के, हिस्ट्री के, जनरल नॉलेज के 50 अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आए हो। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगता है, नॉलेजेबल लगता है, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगता है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK channel subscribe नहीं किया है, आप हमारी चैनल पे नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों वीडियो अंत तक देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना। क्वेश्चन नंबर 151, पहला क्वेश्चन है, 26 सितंबर 1820 के दिन ईश्वर चंद्र विद्यासागर का जन्म कहाँ हुआ था? अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर पता है तो आप कमेंट कर सकते हो। तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर का जन्म कब हुआ था? 26 सितंबर 1820 में हुआ था। कहाँ हुआ था? तो इस क्वेश्चन का उत्तर ईश्वर चंद्र विद्यासागर का जन्म बंगाल के मेदिनीपुर जिले के वीरसी गांव के गांव में एक अति निर्धन ब्राह्मण परिवार में हुआ था। पश्चिम बंगाल के थे ईश्वर चंद्र विद्यासागर। तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर 19वीं शताब्दी के बंगाल के प्रसिद्ध दार्शनिक, शिक्षाविद, समाज सुधारक, लेखक, अनुवादक, मुद्रक, प्रकाशक, उद्यमी और परोपकारी व्यक्ति थे और बंगाल के पुनर्जागरण के स्तंभों में से एक थे ईश्वर चंद्र विद्यासागर। उनके बचपन का नाम ईश्वर चंद्र बंदोपाध्याय था। क्वेश्चन नंबर 152, 1841, 1841 में ईश्वर चंद्र विद्यासागर को कौन सी कॉलेज में 50 रुपये मासिक पर मुख्य पंडित पद पर नियुक्ति, नियुक्ति मिली थी? इस क्वेश्चन का उत्तर फोर्ट विलियम कॉलेज में। तो संस्कृत भाषा और दर्शन में अगाध पांडित्य के कारण विद्या, विद्यार्थी जीवन में ही संस्कृत कॉलेज में ही उन्हें विद्यासागर की उपाधि प्रदान की गई थी। क्वेश्चन नंबर 153, ईश्वर चंद्र विद्यासागर क्या थे? इस क्वेश्चन का एक महान समाज सुधारक, लेखक, शिक्षाविद और संस्कृत के विद्वान थे। क्वेश्चन नंबर 154, 1872 ईस्वी में ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने कहा मेट्रोपॉलिटन इंस्टीट्यूट की स्थापना की थी? इस क्वेश्चन का उत्तर कोलकाता में की थी। मेट्रोपॉलिटन इंस्टीट्यूट की स्थापना कब की थी? 1872 में। तो कहाँ की थी? कोलकाता में। क्वेश्चन नंबर 155, वर्ष 1917 में मेट्रोपॉलिटन इंस्टीट्यूट, इंस्टीट्यूशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया था?
इस क्वेश्चन का आंसर विद्यासागर कॉलेज कर दिया था वर्ष 1917 में मेट्रोपॉलिटन इंस्टीट्यूशन का नाम बदलकर। क्वेश्चन नंबर 156, ईश्वर चंद्र विद्यासागर के प्रयासों से विधवा पुनर्विवाह अधिनियम कब पारित किया गया था? इस क्वेश्चन का अठारह सौ एटीन फिफ्टी सिक्स से ईश्वर चंद्र विद्यासागर के प्रयासों से विधवा पुनर्विवाह अधिनियम पारित किया गया था। क्वेश्चन नंबर 156, ईश्वर चंद्र विद्यासागर के माता पिता कौन है? ईश्वर चंद्र विद्यासागर का माता के माता पिता का नाम क्या है? अगर आपको पता हो तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। इस क्वेश्चन का ठाकुर दास बंदोपाध्याय और भगवती देवी उनकी माता थी और उनकी पत्नी दीनामणि देवी थी। उनकी पत्नी का नाम, उनके संतान नारायण चंद्र और नारायण चंद्र बंदोपाध्याय ईश्वर चंद्र विद्यासागर के संतान थे। क्वेश्चन नंबर 158, ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने वर्ष अठारह सौ अड़तालीस, एटीन फोर्टी एट में बंगाल भाषा की कौन सी प्रथम गद्य रचना का प्रकाशन किया था? इसके से वेताल पंचविंशति, वेताल पंचविंशति जो बंगाली भाषा की प्रथम गद्य रचना है, इसका प्रकाशन, वे प्रकाशक भी थे तो उन्होंने इसका प्रकाशन किया था। 1970 में भारत सरकार ने ईश्वर चंद्र विद्यासागर की स्मृति में डाक टिकट जारी किया था। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, कई एग्जाम में पूछा जाता है। और कोलकाता के बिरसी में विद्यासागर मेला लगता है और कोलकाता में विद्यासागर सेतु भी है, विद्यासागर के नाम पर विद्या, विद्यासागर ब्रिज भी है। और विद्यासागर क्रीड़ांगन और स्टेडियम का नाम भी है कोलकाता में ईश्वर चंद्र विद्यासागर के नाम पर। और भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान खड़गपुर में विद्यासागर छात्रावास है। और झारखंड के जामताड़ा जिले में, झारखंड के जामताड़ा जिले में विद्यासागर स्टेशन है। क्वेश्चन नंबर 159, ईश्वर चंद्र विद्यासागर की पत्नी का नाम क्या था? अगर आपको बताओ तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। इसका आंसर मैंने पहले ही आपको बता दिया है। इस क्वेश्चन का दीनामणि देवी नाम था ईश्वर चंद्र विद्यासागर की पत्नी का नाम। चलते हैं अगले क्वेश्चन। वेदों में संपूर्ण सच्चाई निहित है, वेदों में संपूर्ण सच्चाई निहित है, यह वाक्य की गई है, तो किसने ये कथन कहा है? तो इस क्वेश्चन का स्वामी दयानंद सरस्वती ने किया है। तो मैंने स्वामी दयानंद सरस्वती के बारे में 50 क्वेश्चन का एक वीडियो डाला है, वो आप वीडियो देख सकते हो। और राजा राम मोहन राय में के बारे में भी एक वीडियो डाला है, हमारे चैनल के नाम पे सर्च कीजिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। क्वेश्चन नंबर 160, महाराष्ट्र का सुकरात किसे कहा जाता है? महाराष्ट्र का सुकरात किसे कहा जाता है? इस क्वेश्चन का महादेव गोविंद रानाडे। तो महादेव गोविंद रानाडे को महा, महाराष्ट्र का सुकरात कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 161, स्वामी विवेकानंद किस स्थान पर हुए धार्मिक सम्मेलन से प्रसिद्ध हुए? इस क्वेश्चन का शिकागो, शिकागो में 1893 में धार्मिक सम्मेलन हुआ था, विश्व धार्मिक सम्मेलन। तो इसमें स्वामी विवेकानंद ने सनातन धर्म का प्रतिनिधित्व किया था और अपने मंत्र, अपने भाषण से लोगों को मंत्रमुग्ध किया, विश्व प्रसिद्ध हो गए थे।
क्वेश्चन नंबर 162, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? इसके सैयद अहमद खां। तो अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना सैयद अहमद खां ने की थी। क्वेश्चन नंबर 163, कन्याकुमारी का रॉक मेमोरियल किसके लिए समर्पित है? कन्याकुमारी का रॉक मेमोरियल किसके लिए समर्पित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन का स्वामी विवेकानंद के लिए। तो यहाँ पे स्वामी विवेकानंद का जन्म 12 जनवरी अठारह सौ एटीन सिक्सटी थ्री में हुआ था। जो जैसे कि उनका वेदांत के विख्यात और प्रभावशाली आध्यात्मिक गुरु थे। उनका वास्तविक नाम, नाम नरेंद्र नाथ दत्त था। और स्वामी विवेकानंद का जन्म स्थान कलकत्ता है। उनकी मृत्यु 4 जुलाई 1902 में बेलूर मठ, बंगाल रियासत, ब्रिटिश राज, पश्चिम बंगाल में हुई थी। और स्वामी विवेकानंद के गुरु कौन थे? तो गुरु एवं शिक्षक रामकृष्ण परमहंस थे। क्वेश्चन नंबर 164, तत्व रंजनी सभा, तलवोदिनी सभा एवं तत्वविथिनी पत्रिका से संबंधित है। तत्व रंजनी सभा, तलवोदिनी सभा एवं तत्वविथिनी पत्रिका से कौन से समाज सुधारक से संबंधित है? क्वेश्चन का होता है देवेंद्र नाथ टैगोर से संबंधित है। तत्व रंजनी सभा, तलवोदिनी सभा और तत्वविथिनी पत्रिका। यहाँ पे देवेंद्र, देवेंद्र नाथ टैगोर जो जिनका जन्म 15 मई 1817 में और इनकी मृत्यु 19 जनवरी 1905 में हुई थी। एक हिंदू दार्शनिक और धार्मिक सुधारक थे। वे ब्रह्म समाज, सोसाइटी ऑफ ब्राह्मण में सोसाइटी ऑफ गॉड के रूप में अनुवादित थे, जिसका उद्देश्य हिंदू धर्म और जिंदगी के तरीके को सुधारना था। और वह 1848 में ब्रह्म धर्म के संस्था को, 1848 में ब्रह्म धर्म के संस्थापकों में से एक थे और आज ब्रह्मवाद का पर्याय है। क्वेश्चन नंबर 165, प्रार्थना समाज की स्थापना किसकी प्रेरणा के फलस्वरूप हुई थी? प्रार्थना समाज की स्थापना किसकी प्रेरणा के फलस्वरूप हुई थी? तो इस क्वेश्चन का उत्तर है केशव चंद्र सेन। तो केशव चंद्र सेन का जन्म 19 नवंबर अठारह सौ अड़तीस हुआ। इनकी मृत्यु 8 जनवरी अठारह सौ चौरासी में हुई थी। वे बंगाल के हिंदू दार्शनिक, धार्मिक उप-, उपदेशक एवं समाज सुधारक थे। अठारह सौ एटीन फिफ्टी सिक्स में ब्रह्म समाज के अंतर्गत केशव चंद्र सेन के आगमन के साथ द्रुत गति से प्रसार पाने वाले इस आध्यात्मिक आंदोलन के सबसे गतिशील अध्याय का आरंभ हुआ था। क्वेश्चन नंबर 166, 1815 ईस्वी में किसने कलकत्ता में आत्मीय सभा की स्थापना की थी? इस क्वेश्चन राम मोहन राय, राजा राम मोहन राय ने कलकत्ता में आत्मीय सभा की स्थापना की थी। और जैसे कि रा, राजा राम मोहन राय के बारे में मैंने अलग से वीडियो बनाया, 50 क्वेश्चन आप वीडियो आप कर देख सकते हो। क्वेश्चन नंबर 167, फरा, फराइजी विद्रोह, फराइजी विद्रोह का नेता कौन था? इस क्वेश्चन का दादू मियां था फराइजी विद्रोह का नेता।
क्वेश्चन नंबर 168, अच्छा शासन स्वशासन का स्थानापन्न नहीं है। अच्छा शासन स्वशासन का स्थानापन्न नहीं है, किसने कहा था? इस क्वेश्चन का स्वामी दयानंद सरस्वती का कथन नहीं है। क्वेश्चन नंबर 169, प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? प्रार्थना समाज की स्थापना किसने की थी? इस क्वेश्चन का आत्माराम पांडुरंग ने की थी प्रार्थना समाज की स्थापना। क्वेश्चन नंबर 170, किस वर्ग को सर्वप्रथम पश्चिमी सभ्यता ने प्रभावित किया था? अगर आपको पता हो तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। इस क्वेश्चन का शिक्षित हिंदू मध्यम वर्ग को पश्चिमी सभ्यता ने सर्वप्रथम प्रभावित किया था। क्वेश्चन नंबर 171, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का समर्थन एवं ब्रिटिश पक्षधर अलीगढ़ आंदोलन का विरोध करने वाला आंदोलन कौन सा था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का समर्थन एवं ब्रिटिश पक्षधर अलीगढ़ आंदोलन का विरोध करने वाला आंदोलन कौन सा था? इसके से देवबंद आंदोलन। क्वेश्चन नंबर 172, बीसवीं सदी के आरंभिक दशक में आरंभ होने वाला कौन सा था आंदोलन, कौन सा था? तो इसके अहरार। तो 1906 में अहरार आंदोलन जो बंगाल के राष्ट्रवादी मुसलमानों द्वारा इस आंदोलन का प्रारंभ किया गया था। इस आंदोलन का लक्ष्य मुसलमानों की राष्ट्रीय आंदोलन में सहभागिता को प्रोत्साहित करना और ब्रिटिश राज्य के प्रति स्वा, स्वामी भक्ति की भावना को हतोत्साहित करना था। इस आंदोलन का नेतृत्व मौलाना मोहम्मद अली, हकीम अजमल खां, मौलाना जफर अली खान, हसन इमाम और नजरू नजरुल हक इत्यादि द्वारा किया गया था। क्वेश्चन नंबर 170, कौन फेबियन आंदोलन का प्रस्तावक था? फेबियन आंदोलन का प्रस्तावक कौन था? तो इस क्वेश्चन एनी बेसेंट, तो फेबियन आंदोलन के प्रस्तावक थे। Question number 174, Madras labour union के प्रमुख सदस्य कौन कौन थे? मद्रास लेबर यूनियन के प्रमुख सदस्य कौन कौन थे? इस क्वेश्चन के M C Setalvad, V N Rao तथा अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर थे। क्वेश्चन नंबर 175, वर्ष अठारह सौ सत्तर, एटीन सेवेंटी ईस्वी में केशव चंद्र सेन ने कहा भारतीय सुधार संघ इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन की स्थापना की थी। यहाँ पे क्वेश्चन चंद्र अठारह सौ सेवन, एटीन सेवेंटी में किसने कहाँ कोलकाता की थी? कोलकाता आएगा आंसर। तो वर्ष अठारह सौ एटीन सेवेंटी ईस्वी में केशव चंद्र सेन ने कोलकाता में भारतीय सुधार संघ यानी इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन की स्थापना की थी। तो इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन भारतीय सुधार संघ की स्थापना किसने की थी? केशव चंद्र सेन ने। कहाँ की थी? कोलकाता में। कब की थी? 1870 में। क्वेश्चन नंबर 176, हमारे धर्म रसोई घर में है, हमारे धर्म रसोई घर में है, हमारे भगवान खाना बनाने में बर्तनों में है। आज हिंदू धर्म मत छुओवाद बन गया है, यह किसने कहा है? इस क्वेश्चन का स्वामी विवेकानंद ने कहा है। क्वेश्चन नंबर 177, आधुनिक भारत का प्रथम राष्ट्रवादी कवि कौन माना जाता है?
इस क्वेश्चन तो हेनरी विवियन डेरोजियो। तो हेनरी विवियन डेरोजियो आधुनिक भारत का प्रथम राष्ट्रवादी कवि इन्हें माना जाता है। क्वेश्चन नंबर 178, किसने जनता को चार सूत्री संदेश स्वधर्म, स्वराज्य, स्वदेशी व स्व स्वभाषा दिया है? तो इस क्वेश्चन का आर्य समाज ने दिया है। तो आर्य समाज की स्थापना किसने की थी, कृपया कमेंट करके बताइए, मैंने इनके बारे में वीडियो पहले से ही डाला है। क्वेश्चन नंबर 179, विधवा पुनर्विवाह आंदोलन में कौन-कौन प्रमुख रूप से शामिल थे? इस क्वेश्चन को तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर, बी एम मालाबारी और डी के कर्वे और वीरेश लिंगम पुंतुलु। ईश्वर चंद्र विद्यासागर, बी एम मालाबारी और डी के कर्वे, धोंडो केशव कर्वे और वीरेश लिंगम पंतुलु विधवा पुनर्विवाह आंदोलन में शामिल थे। क्वेश्चन नंबर 180, वर्ष अठारह सौ एटीन सिक्सटी थ्री ईस्वी में कलकत्ता में मोहम्मद, मोहम्मडन एसोसिएशन, मोहम्मडन एसोसिएशन की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो इस क्वेश्चन का उत्तर अब्दुल लतीफ द्वारा की गई। कब की गई थी? 1863 में। कहाँ की गई थी? कोलकाता में। तो मोहम्मडन एसोसिएशन की स्थापना। क्वेश्चन नंबर 181, भारतीय पुनर्जागरण आंदोलन के पिता कौन है? कौन थे? भारतीय पुनर्जागरण आंदोलन के जनक किसे कहा गया है? इस क्वेश्चन को राजा राममोहन राय को भारतीय पुनर्जागरण आंदोलन के पिता कहा गया है, जनक कहा गया है। क्वेश्चन नंबर 182, कौन, कौन से संगठन ने शुद्धि आंदोलन का समर्थन किया था? कौन से संगठन ने शुद्धि आंदोलन का समर्थन किया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इस क्वेश्चन को होता है आर्य समाज। तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने शुद्धि आंदोलन का समर्थन किया था। क्वेश्चन नंबर 183, 19वीं सदी की महानतम पारसी समाज सुधारक किन्हें माना जाता है? 19वीं सदी की महानतम पारसी समाज, समाज सुधारक किसे माना जाता है? तो इस क्वेश्चन बहराम जी एम मालाबारी। तो बहराम जी एम मालाबारी को 19वीं सदी के महानतम पारसी समाज सुधारक माना जाता है। क्वेश्चन नंबर 184, शारदा अधिनियम। शारदा अधिनियम 1929 के अंतर्गत लड़कियों एवं लड़कों के विवाह की न्यूनतम आयु क्रमशः कितनी निर्धारित की गई थी? शारदा अधिनियम कब आया था? तो उन्नीस सौ उनतीस में। कब पारित किया गया था? उन्नीस सौ उनतीस में पारित किया गया था। तो इसमें लड़कियों और लड़कों के विवाह की न्यूनतम आयु क्रमशः कितनी निर्धारित की गई थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में चौदह लड़कियों की उम्र चौदह और लड़कों की अठारह। क्वेश्चन नंबर 185, भारत का प्रथम आधुनिक व्यक्ति किसे माना जाता है? भारत का प्रथम आधुनिक व्यक्ति किसे माना जाता है? इस क्वेश्चन का उत्तर है राजा राममोहन राय को भारत का प्रथम आधुनिक व्यक्ति माना जाता है।
क्वेश्चन नंबर 186, ज्ञान योग, कर्म योग तथा राजयोग नामक पुस्तक के लेखक कौन है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है। इस क्वेश्चन का स्वामी विवेकानंद। स्वामी विवेकानंद ने ज्ञान योग, कर्मयोग तथा राजयोग नामक पुस्तक की रचना की है। स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। कब की? तो 1 मई अठारह सौ सत्तानवे, एटीन नाइन्टी सेवन में की थी रामकृष्ण मिशन की स्थापना। इसका मुख्यालय बेलूर मठ कोलकाता में है। क्वेश्चन नंबर 187, वर्ष 1914 ईस्वी में बम्बई में Seva Samiti boy scouts association, Seva Samiti boy scouts scouts association की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो इस क्वेश्चन का उत्तर श्री राम वाजपेयी। तो श्री राम वाजपेयी ने 1914 ईस्वी में बम्बई में सेवा समिति बॉयज स्काउट्स एसोसिएशन की स्थापना की थी। क्वेश्चन नंबर 188, आर्य समाज से जुड़े प्रसिद्ध व्यक्ति कौन-कौन थे? इस क्वेश्चन का दयानंद सरस्वती, जिन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी, और महात्मा हंसराज, पंडित गुरुदत्त और स्वामी श्रद्धानंद थे। क्वेश्चन नंबर 189, वर्ष 1905 में बम्बई में भारत सेवक समाज, Bharat Sevak Samaj the servant of Indian society की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? इस क्वेश्चन का गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले, इनका जन्म 9 मई अठारह सौ छियासठ में हुआ था। उनकी मृत्यु फरवरी उन्नीस, उन्नीस सौ पंद्रह हुई थी। भारत के एक स्वतंत्रता सेनानी, समाज सेवी, विचारक एवं सुधारक थे। इनके गुरु गोपाल कृष्ण गोखले के गुरु कौन थे? महान समाज सुधारक महादेव गोविंद रानाडे जी, जी थे गोपाल कृष्ण गोखले के गुरु। और गोपाल कृष्ण गोखले किसके गुरु थे? तो महात्मा गांधी जी के आध्यात्मिक गुरु थे Gopal Krishna Gokhale. Question number 190, Sikh gurdwara सुधार अधिनियम, सिख गुरुद्वारा सुधार अधिनियम कब पारित हुआ था? तो इस क्वेश्चन का था 1925। सिख गुरुद्वारा सुधार अधिनियम कब पारित हुआ था? 1925 में पारित हुआ था। जैसे कि 1922 ईस्वी में सिख गुरुद्वारा अधिनियम पास हुआ था और 1925 में अधिनियम को संशोध, संशोधित किया गया था। और सिख समुदाय में सुधार आंदोलन के प्रेरक दयाल साहिब थे। और यह आंदोलन सिख धर्म में प्रचलित हिंदू रीति रिवाजों को हटाने के लिए चलाया गया था। क्वेश्चन नंबर 191, अल हिलाल एवं अल बलग, अल हिलाल एवं अल बलग जर्नल संपादक कौन थे? तो इस क्वेश्चन अबुल कलाम आजाद थे। अल हिलाल और अल बलग के संपादक थे। क्वेश्चन नंबर 192, किस आंदोलन के नेता स्वयं को मसीहा उल माउद कहते थे? किस आंदोलन के नेता स्वयं को मसीहा उल माउद कहते थे? तो इस क्वेश्चन का अहमदिया आंदोलन। तो यहाँ पे अहमदिया आंदोलन, तो अहमदिया एक धार्मिक आंदोलन है जो कि 19वीं सदी के अंत में भारत में आरंभ हुआ। इसका प्रारंभ मिर्जा गुलाम अहमद, की जीवन और शिक्षा शिक्षाओं से हुआ। तो अहमदिया आंदोलन के अनुयायी गुलाम अहमद को मोहम्मद के बाद एक और पैगंबर मानते, दूत मानते, जबकि इस्लाम में पैगंबर मोहम्मद खुदा के भेजे हुए अंतिम पैगंबर माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 193, रामकृष्ण परमहंस का मूल नाम क्या था? तो इस क्वेश्चन गदाधर चट्टोपाध्याय, गदाधर चट्टोपाध्याय रामकृष्ण परमहंस का मूल नाम था, जो स्वामी विवेकानंद के गुरु थे। क्वेश्चन नंबर 194, रामकृष्ण परमहंस का जन्म स्थान का था। रामकृष्ण परमहंस का जन्म कहाँ हुआ था? इस क्वेश्चन कमारपुर गांव, हुगली जिला में हुआ था। क्वेश्चन नंबर 195, रामकृष्ण मिशन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इस क्वेश्चन वेलूर, कोलकाता में रामकृष्ण मिशन का मुख्यालय। क्वेश्चन नंबर 196, पश्चिमी भारत में सांस्कृतिक पुनर्जागरण का अग्रदूत किसे कहा जाता है? पश्चिमी भारत में सांस्कृतिक पुनर्जागरण का अग्रदूत किसे कहा जाता है? अगर आपको पता हो तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। इस क्वेश्चन एम जी रानाडे, महादेव गोविंद रानाडे को पश्चिमी भारत में सांस्कृतिक पुनर्जागरण का अग्रदूत कहा जाता है। यहाँ पे Mahadev Govind Ranade, very very important, Mahadev Govind Ranade एक ब्रिटिश काल के भारतीय न्यायाधीश, लेखक एवं समाज सुधारक थे। उन्हें महाराष्ट्र का सुकरात कहा जाता है। रानाडे ने समाज सुधार के कार्यों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था। प्रार्थना समाज, आर्य समाज और ब्रह्म समाज का इनके जीवन पर बहुत प्रभाव पड़ा था। तो इनका जन्म कब हुआ था? तो 18 जनवरी 1842 में हुआ था। कहाँ हुआ था? पुणे, महाराष्ट्र। पुणे के थे, महाराष्ट्र के। उनका मृत्यु सोलह जनवरी 1901 में हुई थी। उनकी उपलब्धि क्या थी? तो पुणे सार्वजनिक सभा के संस्थापक थे। तो पुणे सार्वजनिक सभा के संस्थापक कौन थे? तो महादेव गोविंद रानाडे थे। क्वेश्चन नंबर 197, थियोसोफिकल आंदोलन। थियोसोफिकल आंदोलन की गतिविधियों को भारत में व्यापक रूप से फैलाने का श्रेय किसे है? तो इस क्वेश्चन का उत्तर एनी बेसेंट। तो थियोसोफिकल सोसाइटी एक अंतरराष्ट्रीय आध्यात्मिक संस्था है। तो थियोसोफी ग्रीक भाषा के दो शब्दों थियोस और सोफिया से मिलकर बना है, जिसका अर्थ हिंदू धर्म की ब्रह्म विद्या और ईसाई धर्म के नॉस्टिसिज्म नॉस्टिसिज्म अथवा इस्लाम धर्म के सूफीज्म के समकक्ष किया जा सकता है। कोई प्राचीन अथवा अर्वाचीन दर्शन जो परमात्मा के विषय में चर्चा करे, सामान्यतः थियोसॉफी कहा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 198, वर्ष अठारह सौ अट्ठावन, अट्ठानवे, एटीन नाइन्टी एट में क्षमा चाहते हैं, बनारस में सेंट्रल हिंदू कॉलेज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी?
इस क्वेश्चन के अंदर एनी बेसेंट द्वारा की गई थी। बनारस सेंट्रल हिंदू कॉलेज की स्थापना बनारस में कहाँ की थी? बनारस में। कब की थी? 1898 में। तो एनी बेसेंट ने की थी। क्वेश्चन नंबर 199, एनी बेसेंट भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष कब बनी थी? क्वेश्चन का उत्तर है 1917 में। एनी बेसेंट भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष, तो भारत, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी Annie Besant. Very very important, कई एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। क्वेश्चन नंबर 200 और इस वीडियो का ये आखिरी क्वेश्चन है, भारतीय ब्रह्म समाज या नवविधान की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? भारतीय ब्रह्म समाज या नवविधान की स्थापना किसने की थी? इस क्वेश्चन के अंदर केशव चंद्र सेन ने की थी भारतीय ब्रह्म समाज या नवविधान की स्थापना। दोस्तों यहाँ पे यह वीडियो समाप्त होता है। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो, नॉलेजेबल लगा हो, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK channel subscribe नहीं किया है, आप हमारी चैनल पे नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। अगर आपको किसी क्वेश्चन में, किसी भी क्वेश्चन में डाउट होता है तो आप उस क्वेश्चन का नंबर लीजिए और वो क्वेश्चन लिखिए और अपना आंसर दीजिए, ताकि हम इसका एक मास्टर वीडियो भी बनाएंगे 500 क्वेश्चन में, उसमें जब भी वीडियो अपलोड करेंगे तो वो वहाँ पे हम अपडेट कर देंगे, सारे क्वेश्चन फिर से डालेंगे वीडियो। तो ये हमारा 500, जैसे कि टोटल समाज सुधार के हंड्रेड, 1000 क्वेश्चन आएंगे, तो इसमें 1000 क्वेश्चन का एक साथ में वीडियो आएगा, मास्टर वीडियो। उसमें सब जब भी वीडियो डालेंगे तो इसमें अपडेट करके हम डाल देंगे ताकि आपको एक भी मार्क डिडक्ट ना हो। और हमारा प्रयास यही होता है कि 100% आपको एक्यूरेसी प्रोवाइड करते रहे। तो जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। मिलते हैं अगले वीडियो पे।